धारा 370 में मोदी सरकार के फैसले का समर्थन करने के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया एक बार फिर से सुर्खियों में हैं। धारा 370 में मोदी सरकार के फैसले का समर्थन करते हुए ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ट्वीट करते हुए कहा था, जम्मू कश्मीर और ladhakh को लेकर उठाए गए कदम और भारत देश में उनके पूर्ण रूप से एकीकरण का मैं समर्थन करता हूँ। संवैधानिक प्रक्रिया का पूर्ण रूप से पालन किया जाता तो बेहतर होता, साथ ही कोई प्रश्न भी खड़े नहीं होते, लेकिन ये फैसला राष्ट्रहित में लिया गया है और मैं इसका समर्थन करता हूँ। सिंधिया के इस ट्वीट के बाद bhajpa के नेताओं ने सिंधिया को bhajpa परिवार का ही सदस्य बताया है। bhajpa के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष प्रशांत झा ने शनिवार को भोपाल में कहा, सिंधिया ने धारा 370 हटाने का समर्थन कर साबित किया है कि वो राजमाता vijyaraje sindhiya के पौत्र हैं। Prabhat Jha ने कहा कि सिंधिया bhajpa के परिवार के ही हैं, वो कोई अलग परिवार के नहीं हैं। इनके पिता Madhavrao Scindia ने पहला चुनाव जनसंघ के चुनाव चिन्ह पर ही लड़ा था। झा ने कहा, ज्योतिरादित्य सिंधिया वैसे तो राहुल गांधी के ब्रिगेड के माने जाते हैं, लेकिन राहुल गांधी से ज्यादा बड़ा उन्होंने भारत माता को माना है। झा ने आगे कहा, राजनीति में किसी भी व्यक्ति की कोई दुश्मनी नहीं होती है, ये विचारधारा की लड़ाई है। जरूरी नहीं है कि जिसकी विचारधारा आज हमारे खिलाफ है वो हो सकता है कि कल हमारी विचारधारा प्रभावित हो जाए। उन्होंने कहा, मैं सिंधिया जी के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता हूँ। वहीं मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री jaibhan singh pavaiya ने धारा 370 पर सिंधिया के समर्थन करने पर कहा था कि सिंधिया जी congress का साथ छोड़कर bhajpa में शामिल हो जाएं, हम उनका स्वागत करेंगे। आपको बता दें कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की दादी राजमाता vijyaraje sindhiya bhajpa की संस्थापक सदस्य थी। वहीं उनके पिता Madhavrao Scindia ने पहली बार जनसंघ के टिकट से सांसद बने थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में जब indira gandhi ने प्रिंसली स्टेटस की सारी सुविधाएं छीन ली तो vijyaraje sindhiya जनसंघ में शामिल हो गई थी। बेटे Madhavrao Scindia को भी उन्होंने जनसंघ ज्वाइन कराया था। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में जब देश में चारों तरफ indira gandhi की लहर थी, तब 26 साल की उम्र में गुना संसदीय सीट से Madhavrao Scindia जनसंघ के टिकट पर पहली बार चुनाव जीतकर सांसद पहुंचे थे। फिर जब अगला चुनाव 1977 में इमरजेंसी के बाद हुआ, तब Madhavrao Scindia गुना संसदीय सीट से दोबारा चुनाव जीते। हालांकि इस बार उन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था।